हेलो स्टूडेंट, ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। आज आपके सामने एक नया टॉपिक लेकर के आए हैं। वेदांग के संदर्भ में हम लोग अध्ययन करेंगे। हालांकि वेदांग की चर्चा इसके पहले वाले वीडियो में शॉर्ट तरीके से किया जा चुका है, लेकिन सिविल एग्जाम में या बहुत सारे एग्जाम में हमने मॉडल पेपर देखा तो उसमें एक क्वेश्चन, कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो आए हैं इससे रिलेटेड, इसलिए इस वीडियो, इस टॉपिक पे वीडियो बनाना पड़ा। कोई दो चार क्वेश्चन आपके गलत हो जाते हैं एग्जाम में तो आपको बहुत ज़्यादा मतलब फ्रस्ट्रेशन का शिकार बना देता है कि एक क्वेश्चन हमसे छूट गया। तो उसी संदर्भ में हम इस टॉपिक पे वीडियो बनाए। बहुत कहते हैं कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी टॉपिक होता है, अगर उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो उस पर जो है वीडियो बहुत ज़रूरी है। तो इसी संदर्भ में आज हम लोग उसी वीडियो के माध्यम से उस टॉपिक को समझेंगे। तो वेदांग जो है इस पर रिलेटेड कुछ क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो क्या-क्या टॉपिक में क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, कौन-कौन से तथ्य इंपॉर्टेंट हैं, उसके संदर्भ में हम लोग अध्ययन करेंगे। तो चलिए विषय वस्तु को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि वेदांग में क्या-क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले हम लोग इंट्रो देखेंगे। इंट्रो में वेदांग हिंदू धर्म के ग्रंथ हैं और इसे सहायक ग्रंथ भी कहा जाता है। तो ये सबसे बड़ा इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे कि वेदांग जो हैं क्या हैं, सहायक ग्रंथ हैं। यानी जैसे आप कोई कार्य कर रहे हैं तो आपको कार्य करने में कोई अगर सहायता करता है, या फिर आप कोई चीज़ ज्ञान को प्राप्त कर रहे हैं, सीख रहे हैं, अगर आपको कोई निर्देशित कर रहा है, सहायता कर रहा है कि शब्द का क्या अर्थ होगा, इसका क्या मायने होता है, तो आप उस ज्ञान को समझने में आपको आसानी हो जाती है। तो यहाँ पे सबसे महत्वपूर्ण बिंदु है एग्जाम में क्वेश्चन जो आता है कि निम्न में कौन सहायक ग्रंथ है। तो वैसे ही वेदांग क्या हैं, एक प्रकार से सहायक ग्रंथ हैं। यानी वेदों का जब हम अध्ययन करते हैं तो एक प्रकार से उन शब्दों को, उन मंत्रों का क्या सेंस होगा, सही अर्थ क्या होगा, उसकी स्पष्ट रूप से उन शब्दों की व्याख्या करते हैं। तो बहुत अलग-अलग स्टेप में है, उसको समझेंगे हम लोग। तो इसे केवल इतना आप जानें कि वेदांग जो हैं एक सहायक ग्रंथ है। तो यहाँ पे बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है, इसको लर्न रखेंगे कि वेदांग क्या है, सहायक ग्रंथ है। इसीलिए इसे सहायक शास्त्र भी कहा जाता है। वेदांग को सहायक शास्त्र भी कहा जाता है। तो ये वेद अध्ययन में सहायक ग्रंथ के रूप में है। यानी वेद अध्ययन जब आप करते हैं तो उस ज्ञान जो वेदों में ज्ञान भरा हुआ है, वेदों में जो दर्शन है, वेदों में जो रहस्यमयी बातें बताई गई हैं, वेदों में जो कर्मकांड के विषय में प्रकाश डाला गया है, तो उन चीज़ों को स्पष्ट कर देता है कहीं कहीं पे। तो एक प्रकार से ये सहायक ग्रंथ है और इसकी सहायता से हम वेदों के ज्ञान को, वेदों के दर्शन को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। तो एक प्रकार से इसे क्या नाम दिया गया, सहायक शास्त्र या सहायक ग्रंथ का नाम दिया गया। अब वेदाध्ययन में ये क्या है, सहायक हैं। ग्रंथों के वेदांग कहते हैं, यानी इसे वेदाध्ययन में सहायक ग्रंथों का वेदांग कहा जाता है, अर्थात वेद का ज्ञान प्राप्त करने में सहायक हैं। ये ग्रंथ के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, यानी सहायक ग्रंथ के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अब वेदांग के संदर्भ में अध्ययन करेंगे।
वेदांग की संख्या कितनी है? तो वेदांगों की संख्या सिक्स है। शिक्षा, कल्प, निरुक्त, व्याकरण, छंद और ज्योतिष, इसके छह अंग हैं। और छह अंग जो है वेदों के संदर्भ में बहुत सारी विस्तृत चीज़ों को प्रकाश डालते हैं। बहुत सारी चीज़ों के माध्यम से हम वेदों को समझने में हमें आसानी होती है। जो दर्शन उसका है, जो कर्मकांड क्षेत्र है उसका विषय है, जो वेदों के रहस्यमयी बातें हैं, वेदों के शब्दावली है, उन पर उसको सरल बना देता है, स्पष्ट कर देता है। तो इस रूप में कई मायने में बहुत उपयोगी है। तो जो छह अंग इसके हैं उसके क्रम से हम लोग अध्ययन करेंगे। जैसे वेदांग के सिक्स अंग हैं, शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद और ज्योतिष। अब हम क्रम से अध्ययन करेंगे। जैसे पहला है शिक्षा है। शिक्षा जो है वेद मंत्रों के उच्चारण करने की विधि का उल्लेख करता है। तो शिक्षा क्या करता है? वेद मंत्रों के उच्चारण करने की विधि का उल्लेख करता है। अब इसमें स्वर है, वर्ण का उच्चारण है, वैदिक मंत्रों का शुद्ध उच्चारण व उनकी रक्षा करने का उद्देश्य से शिक्षा का विकास किया गया था। तो वैदिक मंत्रों का शुद्ध उच्चारण होना चाहिए, और क्योंकि शब्दों का उच्चारण अगर सही नहीं होगा तो गलत होगा। तो इस दिशा में एक प्रयास इसका है शिक्षा के माध्यम से, जो उसके स्वर हैं, जो उसके वर्ण हैं, उन चीज़ों का सही उच्चारण जो व्यक्ति पढ़ रहा है, जो व्यक्ति उसका दिग्दर्शन कर रहा है, जो उसका अध्ययन कर रहा है, तो उन शब्दों का वो सही उच्चारण कर सके। इसके लिए शिक्षा का व्यवस्था की गई, शिक्षा का विकास किया गया है। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु इसको लन रखेंगे कि उच्चारण करने की विधि, स्वर व वर्ण है और वैदिक मंत्रों का शुद्ध उच्चारण व उनकी रक्षा करने का उद्देश्य से शिक्षा का विकास किया गया था। नेक्स्ट क्रम में चलेंगे, अगला इसका अंग है। तो पहला शिक्षा हो गया, जिसमें ये मुख्य बिंदु है कि स्वर विधि के उल्लेख और वैदिक मंत्रों का शुद्ध उच्चारण के संदर्भ में इसका विकास हुआ था। दूसरा है कल्प। वेद प्रतिपादित कर्मों का भली भांति विचार प्रस्तुत करने वाला यह शास्त्र है, यानी वेद प्रतिपादित कर्मों का भली भांति विचार करने वाला। यज्ञ संबंधी नियमों का उल्लेख है। तो कहने का मतलब है यज्ञों का जो कर्मकांड है उस पर प्रकाश डालता है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं वेदों में, कहते ना वेदों की भाषा क्लिष्ट थी, कुछ तो ब्राह्मण ग्रंथों ने उसको सरल और संक्षिप्त बनाया। तो यहाँ पे ये पाठ जो है, ये अंग क्या करता है, यज्ञों का जो कर्मकांड है उसको स्पष्ट करता है। जैसे बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट नहीं होती तो व्यक्ति दिग्भ्रमित होता है कि ये क्या चीज़ है। तो इस चीज़ों को यज्ञों के क्या करता है, कर्मों को एकदम सरल बना देता है कि इसका ये चीज़ है। तो इस तरह से कल्प का अपना महत्व है, यज्ञ संबंधी नियमों का उल्लेख करता है। किस कर्म में किस मंत्र का प्रयोग किया जाए, यानी बहुत सारे मंत्र हैं, कौन-कौन से यज्ञ कर्मकांड किया जाए, जो कर्मकांड है उनमें कौन सा मंत्रों का प्रयोग किया जाए, कौन से मंत्रों का उच्चारण किया जाए, कौन से मंत्रों का गान किया जाए, ये स्पष्ट करता है। यानी मंत्र तो बहुत सारे हैं, कौन से कर्म में कौन सा मंत्रों का प्रयोग किया जाए, इसका स्पष्टीकरण करता है। आगे बढ़ेंगे इसी क्रम में, तो इस तरह से कल्प महत्वपूर्ण है। कल्प की तीन शाखाएं, ये भी एग्जाम में आता है, बहुत महत्वपूर्ण है, एग्जाम में कई बार आ चुका है सिविल एग्जाम में। कितनी शाखाएं हैं? तीन शाखाएं हैं। पहला है श्रौत सूत्र, दूसरा है गृह सूत्र और तीसरा है धर्मसूत्र। ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि कल्प सूत्र की कितनी शाखाएं हैं, तो तीन शाखाएं हैं, श्रौत सूत्र, गृह सूत्र और धर्मसूत्र। नेक्स्ट कड़ी में हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट है व्याकरण। व्याकरण संबंधी नियम तथा प्रकृति और प्रत्यय आदि के योग से शब्दों की सिद्धि और उदात्त, अनुदात्त और त्वरित स्वरों की स्थिति का बोध कराता है। व्याकरण को वेदों का मुख कहा गया है और व्याकरण से ही वेद शास्त्रों का प्रयोजन जानने और शब्दों के यथार्थ ज्ञान के लिए ज़रूरी है। कोई शब्दावली है, व्याकरण जो है, व्याकरण के माध्यम से शब्दों का उच्चारण है, उस शब्द का क्या अर्थ है, व्याकरण के माध्यम से हम ये सारी चीज़ों वेदों को सहायक रूप में कार्य करता है। यानी इस ग्रंथ के माध्यम से वेदों को हमें समझने, वेदों में जो स्वर है, वेदों में जो शब्दावली है, तो वेदों के ज्ञान को समझने के लिए इसके माध्यम से हमें आसानी होती है। यानी व्याकरण जो है उसकी प्रकृति व प्रत्यय के योग की शब्दों की सिद्धि और उदात्त अनुदात्त त्वरित स्वरों की स्थिति का क्या कराता है, बोध कराता है। व्याकरण को वेदों का क्या नाम दिया गया, मुख कहा गया है। तो इस तरह से व्याकरण का अपना महत्वपूर्ण स्थान है। नेक्स्ट कड़ी में है निरुक्त। अब निरुक्त में क्या है, वेदांग में निरुक्त भाग को वेद की आत्मा कहा गया है, महत्वपूर्ण बिंदु है, कहा जाता है। इस तरह से वेदांग को क्या कहा गया है, वेदों की आत्मा कहा गया है। वेदों में जिन शब्दों का प्रयोग जिस जिस अर्थ में किया गया है उनके उन अर्थों का निश्चयात्मक रूप से उल्लेख निरुक्त में किया गया है। कहते हैं जिन जिन शब्दों का प्रयोग, यहाँ पे स्पष्ट करेंगे कि वेदों में जिन शब्दों का प्रयोग जिस अर्थ में किया गया है, यानी कहते हैं कि शब्द है, शब्द के कई अर्थ होते हैं, तो समस्या उत्पन्न हो जाती है कि एग्जाम्पल आपके देंगे, जैसे रामायण में एक चर्चा आती है रामचरितमानस में कि शूद्र गंवार ढोल पशु नारी, एक पूरा वाक्य आता है। तो कहने का मतलब उसमें यह दिया गया है कि शूद्र है, जैसे शूद्र गंवार ढोल पशु नारी, कुछ लोग अर्थ निकालते हैं कि इनको पीटने से ही ये लोग सही रहते हैं, चाहे ढोल है पीटेंगे तभी आवाज़ निकलेगी। तो कहने का मतलब है उस शब्द का प्रयोग जो उस उसमें किया गया है दूसरे अर्थ में किया गया है। सामान्य जनमानस उसका अर्थ कुछ और निकाल रहे हैं कि पीटने से है, जबकि वो दिशा निर्देशन से या कुछ और हो सकता है। तो ऐसे यहाँ पे भी है कि अगर इन चीज़ों का यानी जिन शब्दों का प्रयोग जिस अर्थ में किया गया है, अगर व्यक्ति उस अर्थ को नहीं लेगा दूसरे अर्थ में लेगा तो दिग्भ्रमित होगा, उसे गलत दिशा में हो जाएगा। जिस शब्दावली का प्रयोग जिस अर्थ में किया गया है, क्योंकि एक शब्द के कई अर्थ होते हैं, तो आप पता चला कोई और अर्थ निकाल रहे हैं, तो ऐसे में उसकी उपयोगिता वेदों में जो चीज़ें हैं, जो ज्ञान है, उसकी उपयोगिता समाप्त हो जाए, क्योंकि आप अर्थ ही गलत निकाल रहे हैं। तो ऐसे कंडीशन में जिस शब्दों का प्रयोग जिस अर्थ में किया गया है, ये हमें निरुक्त स्पष्ट करता है। यानी वेदों का जो शब्दावली प्रयोग की गई है उसका क्या अर्थ होगा, निरुक्त उस चीज़ को क्लियर कर देता है कि इस शब्द का ये अर्थ हुआ, जिससे आम जनमानस जो है उसके अर्थ को अनर्थ न समझें, दूसरा अर्थ निकाल करके गलत दिशा में न चले जाएं। तो ऐसे कंडीशन में निरुक्त इसकी हमें काफ़ी सहायता करता है और उस अर्थ को निश्चयात्मक रूप से उल्लेख निरुक्त में किया गया है। किस, इस शब्द का जो प्रयोग किया गया है इसका ये अर्थ है, जिससे आम जनमानस उस अर्थ को आत्मसात कर सके, उस ज्ञान को समझ सके। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है छंद। इसमें वेद पुरुष को पैर के रूप में माना जाता है। छंद वेदों का आवरण है और वेदों के प्रमुख गायत्री और उष्णिक आदि छंदों की रचना का ज्ञान छंद शास्त्र में मिलता है। इसका उद्देश्य वैदिक मंत्रों के समुचित पाठ की क्या करना है, सुरक्षा करना है। तो गायत्री और उष्णिक आदि जो छंद हैं की रचना का ज्ञान किसमें मिलता है, इसी छंद शास्त्र में मिलता है। तो इसको लर्न रखेंगे कि वेदों में प्रयुक्त गायत्री और उष्णिक जो छंद है इसकी रचना का ज्ञान किसमें मिलता है, इसी छंद शास्त्र में मिलता है। और इनका उद्देश्य क्या है, वैदिक मंत्रों के समुचित पाठ की सुरक्षा भी है। इसी क्रम में नेक्स्ट है ज्योतिष। तो अंतिम वेदांग का अंतिम भाग है, अंग है ज्योतिष। और जहाँ ज्योतिष से मतलब क्या है, वेदांग ज्योतिष से है। तो ज्योतिष का मतलब यहाँ पे क्या है, वेदांग ज्योतिष से है। यह वेद पुरुष के नेत्र <clears throat> माना गया है और वैदिक पहेलियों का ज्ञान भी ज्योतिष से ही संभव है। वैदिक में, वेदों में बहुत सारी चीज़ें रहस्यमयी हैं, बहुत सारी चीज़ें स्पष्ट मतलब रहस्यों से भरा हुआ है। ब्रह्मांड के संदर्भ में, आत्मा के संबंध में, परमात्मा के संबंध में उन रहस्यों को स्पष्ट करता है ज्योतिष। बहुत सारी चीज़ों को क्लियर करता है और इसीलिए इसे वेदांग ज्योतिष भी कहा गया है। इसे वेद पुरुष के नेत्र के समान माना गया है और वैदिक पहेलियों का ज्ञान भी ज्योतिष से ही संभव है। तो बहुत सारी पहेलियां हैं, बहुत सारी रहस्य हैं, ये ज्योतिष के माध्यम से ही स्पष्ट होता है। कुछ उपवेद उपनाम हैं वेदांग के, उनको स्पष्ट करेंगे। जैसे शिक्षा है, शिक्षा को नाम दिया गया है नाक, यानी शिक्षा का उपनाम क्या नाम दिया गया है, नाक दिया गया है। कल्प है तो कल्प का हाथ से दिया गया है। व्याकरण है मुख से दिया गया है। निरुक्त है कान से दिया गया है। छंद है पैर और ज्योतिष है नेत्र। एग्जाम इस तरह से क्वेश्चन आते हैं, इनके क्या उपनाम दिए गए हैं। तो शिक्षा, कल्प, व्याकरण, निरुक्त, छंद, ज्योतिष जो नाम दिए गए हैं, साइड में आपको दिया गया है, जैसा ब्लैक बोर्ड पे आप दिख रहा है कि शिक्षा का नाक, कल्प का हाथ, व्याकरण का मुख, निरुक्त का कान, छंद का पैर और ज्योतिष का नेत्र उपनाम दिया गया है। तो डियर स्टूडेंट, छोटे से इस वीडियो में बहुत सारे सारगर्भित, बहुत सारे महत्वपूर्ण तथ्यात्मक चीज़ों को आपके सामने प्रस्तुत किए। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे नए तथ्यों के साथ, नए विषयों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।